What's up guys, welcome to my channel. तो आज इस चैप्टर का सोल्यूशन मैं करवाने जा रही हूँ। यह है 7th class islamiat की न्यू बुक। आज इस चैप्टर का मैं सोल्यूशन करवाऊंगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर दाई अमन। तो इस चैप्टर का सोल्यूशन मैंने अपनी बुक पे सॉल्व कर लिया है। तो डियर स्टूडेंट्स, आपने साथ साथ अपनी बुक्स पे इसको सॉल्व कर लेना है। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ज़रूर। इससे ये होता है कि हम, मेरा दिल करता है मैं आप लोगों के लिए और वीडियोज़ बनाऊँ और आप ऐसे बंदे की हौसला अफजाई हो जाती है। मैंने ये बुक स्टार्ट की है, इसके बाकी सारे चैप्टर्स का सोल्यूशन भी मैंने आपकी आसानी के लिए उसकी तमाम वीडियोस बना दी हैं। वो चैनल पे प्ले लिस्ट पर मौजूद हैं, आप चेक भी कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलते हैं एक्सरसाइज की तरफ। एक्सरसाइज में पहला क्वेश्चन आ जाता है एमसीक्यूज़ का। तो एमसीक्यूज़ में है पहला, दुरुस्त जवाब की निशानदेही करें। एक बेगुनाह इंसान को कत्ल करार दिया गया, सारी इंसानियत के कत्ल के बराबर। इसके बाद जो दूसरा है, इसमें किसी दूसरे की चीज़ को इस्तेमाल करना जायज़ नहीं है उसकी दिली खुशी के बगैर। इसका आंसर ये है। इसके बाद अगला तीसरा एमसीक्यूज़ है, जब एक मुसलमान किसी दूसरे मुसलमान से मिले तो उसे कहना है अस्सलामु अलैकुम। इसके बाद अगला एमसीक्यूज़ है, वो वादा पूरा करना ज़रूरी है जो किया गया हर इंसान से, हर इंसान से किया गया वादा पूरा करना ज़रूरी है। अरबों की सबसे ज़्यादा मशहूर जंग का क्या नाम था? फजार, जंग फजार। तो ये एमसीक्यूज़ थे पांच एक्सरसाइज के जिनको मैंने आंसर्स आपको बता दिए हैं। इसके बाद शॉर्ट क्वेश्चंस आगे। पहला क्वेश्चन है, इस्लाम से पहले दुनिया में अमन व अमान की क्या सूरत हाल थी? तो जैसे ही पेज टर्न करेंगे, फर्स्ट पेज पर आएंगे, अमन व अमान की क्या सूरत हाल थी, इसका आंसर आपने ये कर लेना है। ये बड़ा आसान सा है, आपने इसको अपने लफ्ज़ों में करके भी लिख लेना है। यहाँ से यहाँ तक ये पहली तीन लाइनें बनती हैं इसके आंसर में। तो डियर स्टूडेंट्स, आपने ये करनी है। इसके बाद दूसरे क्वेश्चन पे आ जाएं, एक्सरसाइज के दूसरे शॉर्ट क्वेश्चन पे, अमन आमा की अहमियत के बारे में एक हदीस नबवी का तर्जमा। तो जैसे ही आप ओपन करेंगे पेज स्टार्ट वाला पेज 53 बनता है, तो इस पे ये हदीस का तर्जमा कर लेना है। सच्चा मुसलमान वो है जिसके हाथ और ज़बान से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। इसमें ये हदीस का तर्जमा आ जाएगा। इसके बाद तीसरा, हर्फ़ फ़ज्जार के बाद अमन का जो मुआहिदा हुआ उसका क्या नाम है? तो इस तीसरे क्वेश्चन का आंसर आपने कर लेना है। ये इस मुआहिदे को हल्फुल फजूल कहा जाता है। मुआहिदे का जस्ट आपने नाम बताना है, तो इस मुआहिदे का नाम हल्फुल हल्फुल फजूल है। हर्फ़ फ़ज्जार के बाद जो मुआहिदा हुआ उसका नाम हल्फुल फजूल है। सलाम करने वाला क्या पैगाम दे रहा होता है? तो ये चौथा सवाल है जिसका जवाब आपने यहाँ से यहाँ से यहाँ तक ये दो लाइनें बनती हैं पेज 53 पर ही। जब एक शख्स दूसरे को सलाम करता है तो वो ना सिर्फ उसे सलामती की दुआ दे रहा होता है बल्कि उसे ये पैगाम भी दे रहा होता है कि तुम्हें मेरी तरफ से कोई तकलीफ़ या नुकसान नहीं पहुँचेगा। इसके बाद जो पांचवा सवाल है, पांचवा एम सी शॉर्ट क्वेश्चन है, सॉरी एम सी क्यूज़ तो नहीं है, एम सी क्यूज़ मैंने सॉल्व करवा दिए हैं। फ़तेह मक्का के मौका पर मुशरिकीन के साथ क्या सलूक किया गया? माफ़ कर दिया गया। इसका आंसर आपने ये करना है कि मुशरिकीन को माफ़ कर दिया गया। इसके बाद तफसीली जवाबात, ये दो क्वेश्चंस हैं जिनके आंसर मैंने बुक पे लगाए हैं, तो आपने इसी तरह साथ साथ अपनी बुक्स पे लगा लेने हैं।
और कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी सबको, जिसकी जहाँ जहाँ कोई कन्फ्यूजन प्रॉब्लम हुई। तो पहला क्वेश्चन है ये है, अमन आमा की अहमियत पर कुरान और सुन्नत की रोशनी में नोट लिखें। तो इस पहले लॉन्ग क्वेश्चन का आंसर आप फर्स्ट पेज पे आ जाएंगे, पेज 52 पर, और यहाँ पर ये पहला पैराग्राफ क़याम अमन कुरान और सुन्नत की रोशनी में, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक इंसान तमाम इंसानों को बचा, उसने तमाम इंसानों को बचा लिया, मतलब ये आयत का तर्जुमा जो है यहाँ तक। ये पहले लॉन्ग का आंसर एल लिखा है मैंने, फर्स्ट एल, पहला लॉन्ग, पहले तफसीली सवाल का जवाब ये है। इसके बाद जो दूसरा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम अमन के लिए क्या क्या कोशिशें फरमाईं। तो ये है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोशिशें क़याम अमन के लिए, ये आपने इसका ये पैराग्राफ कर लेना है। दूसरा लॉन्ग लॉन्ग सवाल, तफसीली सवाल जो है इसका ये जवाब है, ये कर लेना। तो इसके साथ ही इस चैप्टर की एक्सरसाइज का सोल्यूशन कंप्लीट हो गया है। बाकी तमाम चैप्टर्स का सोल्यूशन चैनल पे प्ले लिस्ट में मौजूद है, तो आप देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।